Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए हमारा Rajasthan जिसमें हमने सिक्स क्लास complete कर ली, सेवन्थ क्लास जो है वो भी हमने complete कर ली है। सिक्स के क्वेश्चन आंसर मैंने आप लोगों को करवा दिए अच्छे से, उसके बाद ही सेवन्थ क्लास जो है वो अब स्टार्ट होने वाली है। तो आज से ही हम स्टार्ट करेंगे सेवन्थ क्लास की क्वेश्चन आंसर। जिन बच्चों ने रीडिंग नहीं की है बुक्स की तो प्लीज करिएगा, सिक्स और सेवन्थ की प्लेलिस्ट में डाली जा चुकी है। क्वेश्चन आंसर जो है वो भी आप लोगों को मैंने यहाँ पर करवा दिए हैं और एक भी पैराग्राफ में से क्वेश्चन जो है वो नहीं छूटेगा आप लोगों का। सारे क्वेश्चन मैं इंक्लूड करती हूँ ताकि आपका कोई भी चैप्टर जो है वो इस तरीके से अधूरा ना छूटे और आपके एग्जाम में आपको भरपूर फायदा मिल सके। तो देखिए हम लोगों ने कोर्स जो है वो स्टार्ट कर दिया है और Rajasthan की history जो है वो आधे से भी ज़्यादा जो है वो complete हो चुकी है। हालाँकि test जो है वो दो बार लिए भी जा चुके हैं, तो यदि आप लोग बाद में लेते हैं तो आपका ही नुकसान होता है। और उसका रीज़न क्या है कि बहुत सारी चीज़ें जो है वो पहले करवा चुके होते हैं और धीरे-धीरे ही वो चीज़ें याद बच्चों को हो भी जाती हैं और test जो है उससे भी आप लोग वंचित रह जाते हैं। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप लोग तैयारी अभी से ही करिए और जो वास्तव में तैयारी करता है तो वो स्टार्टिंग से ही करता है, बीच में से नहीं करता है और ना ही बहुत ज़्यादा बाद में करना स्टार्ट करता है। और यदि आप गवर्नमेंट जॉब लेना चाहते हैं तो तैयारी जो है वो आपको अभी से ही स्टार्ट करनी चाहिए, वरना आपका टाइम और पैसा जो है वो दोनों ही खराब हो जाता है। ठीक है, तो देखिए कोर्स जो है उसका अमाउंट जो है वो इतना अधिक नहीं रखा गया है, क्योंकि जितना आप मार्केट से जाकर बुक्स कलेक्ट करेंगे आपको ग्रेजुएशन तक की बुक्स जो है वो लानी होंगी, चाहे वो 1st grade की तैयारी कर रहा हो चाहे 2nd grade की तैयारी कर रहा हो। तो यहाँ 2nd grade का जो फर्स्ट paper है वो मैं आप लोगों को करवा रही हूँ, जिसमें मैं आप लोगों को वीडियोस, हैंड रिटन नोट्स, यहाँ तक कि जो rpsc के क्वेश्चन आंसर हैं और हमारा Rajasthan के जो क्वेश्चन आंसर, इनकी पीडीएफ सभी कुछ वहाँ अवेलेबल आप लोगों को हो रही है। तो जो बच्चे स्टार्टिंग से जुड़ चुके हैं उन लोगों को पूरा फायदा मिलेगा। और ये चीज मानिए उनको यहाँ से जो है फर्स्ट paper कर रहे हैं लेकिन सेकंड paper में भी उनको हेल्प मिलेगी। ठीक है, तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं सेवन्थ क्लास का फर्स्ट चैप्टर। यह पूरा चैप्टर जो है वो क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आप लोगों को मिलेगा। तो क्वेश्चन वन देखिए, Rajasthan के कुल क्षेत्रफल के कितने भाग पर वन है? Rajasthan के कुल क्षेत्रफल के कितने भाग पर वन है? तो यहाँ दसवें भाग पर वन है।
नेक्स्ट देखिए, Rajasthan में सर्वाधिक वन कहाँ पाए जाते हैं? तो यहाँ पर सर्वाधिक वन Rajasthan में उदयपुर जिले में पाए जाते हैं। Rajasthan में सबसे कम वन क्षेत्र किस जिले में पाया जाता है? तो सबसे अधिक उदयपुर में और सबसे कम जो है वो चूरू जिले में पाए जाते हैं। तो देखिए चैप्टर जो है वो बहुत अच्छे से यहाँ पर आप लोगों को क्लियर होना चाहिए। आप लोगों ने यदि नहीं पढ़ा है तो पहले वहां पर पढ़िए जो मैंने आप लोगों को पढ़ा दिया है, तभी आप इन क्वेश्चन के आंसर जो है वो दे पाओगे। और जो बच्चे नहीं भी पढ़ पा रहे हैं, उनके पास यदि समय की कमी है तो कोई बात नहीं, इन क्वेश्चन आंसर से आपका पूरा चैप्टर जो है वह कवर होता है। नेक्स्ट देखिए, Rajasthan में वनों को कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो वनों को यहाँ पर तीन भागों में बांटा गया है, आरक्षित वन, सुरक्षित वन और अवर्गीकृत वन। जिस वन क्षेत्र पर सरकार का नियंत्रण होता है तो वह क्या कहलाता है? तो वह कहलाता है आरक्षित वन क्षेत्र, जहां पर सरकार का पूरा का पूरा कंट्रोल होता है, जहां अपनी मर्जी से जो है जानवरों को नहीं छोड़ सकते हैं चरने के लिए, ना ही वहां पर पेड़ों को काट सकते हैं। आरक्षित वन क्षेत्र के अंदर किसका प्रतिबंध होता है? तो यहाँ पर पशु चराने, लकड़ी काटने पर प्रतिबंध होता है, जो कि सरकार के कंट्रोल में है। Rajasthan की कुल वन क्षेत्र का कितना भाग आरक्षित वन क्षेत्र है? तो Rajasthan में लगभग एक तिहाई भाग जो है वह आरक्षित वन क्षेत्र है। ठीक है, यहाँ पूरा सरकार का कंट्रोल है, यहाँ ना तो पशु चरा सकते हैं ना ही लकड़ी काट सकते हैं। वह वन क्षेत्र जहाँ कुछ नियमों के तहत लकड़ी काटने और पशु चराने की अनुमति दी जाती है तो वो क्या कहलाते हैं? तो उस क्षेत्र को कहते हैं सुरक्षित वन क्षेत्र, जहां पर पूरी तरीके से नहीं लेकिन कुछ नियम जो हैं वो लगाकर लकड़ी भी काट सकते हैं और पशु चरा सकते हैं और उसके लिए परमिशन ली जाती है। ऐसे क्षेत्र को कहते हैं सुरक्षित वन क्षेत्र। वही हमने अभी देखा था कि बिल्कुल भी ना तो लकड़ी काट सकते हैं ना ही पशु चरा सकते हैं, तो ऐसे क्षेत्र को क्या कहते हैं? आरक्षित वन क्षेत्र। जिस वन क्षेत्र पर सरकार का नियंत्रण होता है वो क्या कहलाता है? तो वह आरक्षित वन क्षेत्र कहलाता है। अभी मैंने ये बताया था। Rajasthan के कुल वन क्षेत्रफल का कितना भाग पर सुरक्षित वन क्षेत्र स्थित है? तो यहाँ पर एक तिहाई भाग पर तो आरक्षित वन क्षेत्र है, वहीं पर 50% से भी कम भाग पर सुरक्षित वन क्षेत्र है।
ऐसा क्षेत्र जहाँ पशु चराने व लकड़ी काटने पर किसी प्रकार का सरकारी प्रतिबंध नहीं होता है तो वह क्या कहलाता है? तो जहाँ पर कोई भी कंट्रोल नहीं होता है सरकार का, वह अवर्गीकृत वन क्षेत्र कहलाता है। तो ये सभी डेफिनेशन जो है वो आपको याद रखनी है, एग्जाम में आपकी पूछ ली जाएगी। कौन सी पर्वतमाला Rajasthan को दो भागों में बांटती है? कौन सी पर्वतमाला Rajasthan को दो भागों में बांटती है? तो वह है अरावली पर्वतमाला। जिस भी एग्जाम में आपके Rajasthan के जीके में geography पूछी जाती है तो वहां आपके ये चैप्टर जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। नेक्स्ट देखिए, आपको देखिए ये सभी काम जो है वो करने होंगे। हमारा Rajasthan जो है वो आपको सिक्स से टेन तक की complete पढ़नी पड़ेगी। सिक्स से ट्वेल्व तक की आपकी, आपको rpsc की बुक्स जो है वो पूरी पढ़नी होगी, ग्रेजुएशन तक पढ़नी होगी, क्योंकि syllabus में ही दिया हुआ है कि 2nd grade के एग्जाम की यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको ट्वेल्थ तक ही नहीं बल्कि ग्रेजुएशन तक पूरी करनी पड़ेगी। और मैंने जो नोट्स करवाए हैं तो उन नोट्स में आप लोगों को ग्रेजुएशन तक का पूरा मिलता है। Rajasthan में भौगोलिक दृष्टि से वनों को कितने भागों में विभाजित किया जा सकता है? तो यहाँ पर हम तीन भागों में बांट सकते हैं। Rajasthan में भौगोलिक दृष्टि से वनों को कितने भागों में? तीन भागों में बांट सकते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 14 है, उष्णकटिबंधीय कंटीले वन कहाँ पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय कंटीले वन जो है वो कहाँ पाए जाते हैं? तो यह Rajasthan का जो शुष्क भाग है और अर्ध शुष्क भाग है, जहां पर जल का अभाव है, तो वहां पर कंटीले वन जो है वह पाए जाते हैं, जहां तापमान बहुत ज्यादा अधिक है और वर्षा जो है कम है। Rajasthan के शुष्क और अर्ध शुष्क भाग में कौन से जिले हैं? तो जो Rajasthan का मैप जो आप लोगों ने याद किया हुआ है और यदि नहीं किया है तो याद करिए कि जो इसका पश्चिमी भाग है Rajasthan के मैप में देखेंगे तो वहां बीकानेर, चूरू, जैसलमेर, बाड़मेर, नागौर, ये सभी जिले जो हैं शुष्क और अर्ध शुष्क भाग में आते हैं। और इसके अलावा जोधपुर, झुंझुनू, सीकर और जालोर। Rajasthan के शुष्क और अर्ध शुष्क भाग में कौन से वन पाए जाते हैं? तो क्या बताया मैंने यहाँ, कंटीले वन पाए जाते हैं, रोहिड़ा, खेजड़ी, धोकड़ा, बैर, बबूल, कैर और नीम। ठीक है, रोहिड़ा, खेजड़ी, धोकड़ा, बैर नहीं सॉरी बेर, बबूल, कैर और नीम।
Rajasthan का कल्प वृक्ष किसे कहा जाता है? Rajasthan का कल्प वृक्ष किसे कहा जाता है? तो यह खेजड़ी को कहा जाता है। खेजड़ी को हम कल्प वृक्ष के नाम से जानते हैं। Rajasthan का राज्य वृक्ष कौन सा है? अब इस क्वेश्चन में भी कई जो बच्चे हैं जो कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो राज्य वृक्ष है वह कौन सा है? खेजड़ी का वृक्ष। Rajasthan का राज्य पुष्प कौन सा है? तो याद रखिएगा राज्य वृक्ष कौन सा है? खेजड़ी। और वहीं पर राज्य पुष्प यानी फूल जो है वह है रोहिड़ा का फूल है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, Rajasthan में सेवड़ घास कहाँ पाई जाती है? Rajasthan में सेवड़ घास कहाँ पाई जाती है? तो यह जैसलमेर में पाई जाती है। उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन को अन्य किस नाम से जाना जाता है? उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इन्हें हम मानसूनी वन कहते हैं। मानसूनी वन कह लो चाहे उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन कह लो, तो एक ही बात होगी। उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन कहाँ पाए जाते हैं? तो ये वन जो है वह बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, कोटा, झालावाड़, अलवर, अजमेर, जयपुर, सवाई माधोपुर, करौली, बूंदी और टोंक में। ठीक है, जो Rajasthan का दक्षिण पूर्वी भाग है वहां पर हमें उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन मिलेंगे। उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन में कौन से पेड़ पाए जाते हैं? तो यहाँ बरगद, तेंदू, सालर, महुआ, गूलर, सागवान, धोक, ढाक, साल, सीताफल, बांस, आंवला, आम, नीम, शीशम, ये सभी पेड़ मिलेंगे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 24, अर्ध उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? अर्ध उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? पहाड़ी में ऊंचाई वाले भागों में पाए जाते हैं, आबू पर्वतीय क्षेत्र में, जो हमेशा हरे भरे रहते हैं, ऐसे वनों को हम कहते हैं सदाबहार वन। तो कहाँ पाए जाते हैं Rajasthan में? आबू के जो पर्वतीय क्षेत्र है, जो कि ऊंचाई वाला भाग है, वहां पर हमें अर्ध उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन मिलेंगे। अर्ध उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में कौन से वृक्ष मुख्यतः पाए जाते हैं? तो यहाँ पर आम, बांस और सागवान ऐसे जो वृक्ष हैं वो हमें मिलते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 26 है, Rajasthan में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? Rajasthan में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? तो यहाँ तीन राष्ट्रीय उद्यान हैं, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान और मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो यह भरतपुर जिले में स्थित है।
केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य में कौन सी मुख्य प्रजाति पाई जाती है? तो भरतपुर के केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य, इसमें कौन सी प्रजाति मिलेगी? साइबेरियन क्रेन, बगुले, बया, कोयल और बटेर, जिसमें साइबेरियन क्रेन जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो यह सवाई माधोपुर जिले में स्थित है। Rajasthan का कौन सा अभ्यारण्य भारतीय बाघ के लिए प्रसिद्ध है? तो Rajasthan का कौन सा अभ्यारण्य जो कि बाघ के लिए प्रसिद्ध है? तो रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान जो है वो बाघ के लिए प्रसिद्ध है। तो चलिए यहीं तक हम करेंगे आज क्वेश्चन थर्टी तक, और उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you.